योगी सरकार में हो रहे encounter पे लगातार सवालिया निशान विपक्ष लगा रहा है। सुल्तानपुर लूटकांड में जिस तरह से मंगेश यादव का encounter होता है, उसके बाद akhilesh yadav ये कहते हैं कि जांच देखकर encounter किया जा रहा है। उसके बाद अब एक दिन पहले अभी anuj pratap singh का encounter हो जाता है, जिसमें सपा के नेता लौटन राम निषाद ये कहते हैं कि ये भी फेक encounter है, सर में सटा करके गोली मारी गई है। और कहीं ना कहीं जिस तरह से बवाल मचा mangesh yadav के encounter को लेकर के, तो उसके बाद अ, सरकार ने जो है अपनी किरकिरी होते हुए देख ये encounter किया है। तो हमारे साथ बात करने के लिए इस समय अ, युवा मोर्चा काशी प्रांत के अ, क्षेत्रीय मंत्री हैं पवन पाल जी। अ, इनसे हम जानेंगे कि क्या वाकई में अ, किसी दबाव में ये encounter हुआ है, क्या कुछ है पूरा, जिस तरह से आरोप लग रहे हैं उसके बारे में क्या कहती है बीजेपी। पवन जी, बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद राजन जी।
पवन जी, जिस तरह से देखा जाए ये जो अ, सुल्तानपुर लूटकांड को लेकर के पहले mangesh yadav का encounter होता है, उस पे आरोप लगने शुरू होते हैं। समाजवादी पार्टी के लोग कहते हैं कि जात के आधार पर encounter किया जा रहा है, तो क्या कुछ है सच्चाई, क्या लगता है आपको? उसके बाद anuj pratap singh का encounter होता है, उस पर भी सवालिया निशान लग रहे हैं।
देखिए राजन जी, जहाँ तक मेरा अपना मानना है, अपराधी की कोई जाति नहीं होती। जो व्यक्ति अपराध करता है वह किसी जाति किसी समुदाय का हो सकता है, लेकिन अपराध करना यह गलत है, यह अपने आप में मायने रखता है। encounter जो हुए, माननीय हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री परम पूज्य आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी का पिछली भी सरकार में आपने देखा होगा और इस सरकार में भी, मतलब जो 2022 से 2027 का कार्यकाल है, मुख्यमंत्री जी का सख्त निर्देश है कि किसी भी अपराध को, चाहे वह महिला के साथ हो, चाहे वह किसी व्यापारी के साथ हो, चाहे आम जन मानस के अंदर जहां पर डर पैदा करने का काम कुछ तथाकथित इस तरह के समाज को गंदा करने का काम जो इस तरह की मानसिकता के लोग करते हैं, हम किसी भी सूरत में उनको क्षम्य नहीं करेंगे। उसके बाद भी अपराधी इतने बेलगाम हैं, दिन दहाड़े जो है हत्या कर दे रहे हैं, दिन दहाड़े जो है लूट कर रहे हैं। कम से कम उनको अंदर तो यह डर होना चाहिए कि प्रदेश का हमारा मुखिया, प्रदेश के मुख्यमंत्री, प्रदेश के डीजीपी, शासन व्यवस्था कितना कठोर है, सरकार का जो फैसला है अपराध के प्रति, भ्रष्टाचार के प्रति कितना कठोर है, उसके बाद भी उनके हौसले बुलंद हैं। तो घटना कारित किए भाई, विषय एसटीएफ से संबंधित है, पुलिस का अपना एक अलग काम है। stf ने जांच किया, विभाग ने जांच किया, जांच में जो अपराधी मिला वो काउंटर में मारा गया, मुठभेड़ हुआ, पुलिस के ऊपर फायरिंग हुई, जवाबी कार्यवाही हुई, उसमें मारा गया।
इसी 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 पे तो सवाल उठ रहे हैं। आप कह रहे हैं कि डर बना रहना चाहिए, तो क्या डर बनाए रखने के लिए किसी को घर से उठाएँगे और ठोक देंगे? क्योंकि mangesh yadav के परिवार वाले लगातार ये कह रहे हैं कि 28 तारीख को मंगेश घर पे ही था और घर से उसको पुलिस 2 तारीख को उठा करके ले जाती है, उसके बाद जो 5 तारीख को encounter में उसको मुठभेड़ में दिखा देती है कि मर गया। तो ऐसा कैसे हो सकता है?
मैंने mangesh yadav का जो आप घर की बात कर रहे हैं, मैंने भी एक वीडियो देखा था उसी समय का, उसमें mangesh yadav की माताजी और उनकी बहन ने जो बयान दिया है एक, आप उसको देखेंगे तो उसमें था कि मंगेश पिछले दो महीने तीन महीनों से नहीं था, जो सबने देखा, हमने नहीं, आपने भी शायद देखा होगा, जो पुलिस ने जारी किया था, लेकिन वह
पुलिस ने जो जारी किया, पुलिस द्वारा बनाया भी गया था वो, पुलिस ने जब बाद में आरोप लगा तो पुलिस ने उस वीडियो को वायरल किया।
अब जो भी था पुलिस ने बनाया था या किसी प्राइवेट व्यक्ति ने बनाया था, वो हमें तो पुलिस ने नहीं दिखाई दिया, लेकिन सबने देखा, हम भी देखा, आपने भी देखा, तो उसमें जो बयान उनके परिवार वालों के तरफ से दिया गया था वह यही देखा गया था। अब अंदर की क्या बात है, कैसे है, इसकी जानकारी न तो मैं प्रत्यक्षदर्शी रहा हूं, न तो आप रहे हैं। जो देखा जाएगा वही बताया जाएगा, वही सुना जाएगा।
तो जिस तरह से मंगेश के बाद मंगेश के पास जो है ब्रांडेड सामान जो है बरामद होते हैं, उसके टी शर्ट देखिए, उसके बैग देखिए, जूते देखिए, लेकिन मंगेश की आर्थिक स्थिति वैसी नहीं, घर उसका जो है एक खपरैल जो है, एक मकान जो है, एक मड़हा जो है, तो ऐसे में ब्रांडेड सामान उसके पास आ जाना, कहीं कहीं ये सवालिया निशान भी खड़े होते हैं ना, जिसके पास घर पे खाने को दाना नहीं है, अन्न नहीं है, उसके पास इतनी बरामदगी में ब्रांडेड चीज़ें बरामद होती हैं, ये भी कहीं ना कहीं सवाल जो विपक्ष इस पर भी उठा रहा है।
भाई जो भी हो, जांच का विषय था, stf ने अपना जांच किया, उसमें कुछ अपराधी पकड़े भी गए हैं ए, और कुछ जेल में भी हैं। उनकी जो पुलिस ने अपना बयान दर्ज किया कि उनके हम बयान के आधार पर mangesh yadav इस डकैती कांड में शामिल था, जो पुलिस का बयान आया था, हम लोग भी तो आप ही लोगों का दिया हुआ न्यूज़ चैनल, तमाम समाचार पत्रों में वही जानते हैं। भाई जो काम पुलिस का है वह हमारा आपका तो काम है नहीं। जो पुलिस बताएगी आम पब्लिक वही पेपर में देखेगी, वही टेलीविज़न में देखेगी, वही यूट्यूब पर देखेगी, वही जो जानकारी मिलती है हमको आपको, उसी में आदमी अपना गुनता धुनता है कि क्या सही है क्या गलत है। लेकिन इसको राजनीति से जोड़ देना मेरे नज़रिए से यह गलत चीज़ है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी का जो फैसला है अपराध के प्रति, यह जातिवादी जो सपा सुप्रीमो akhilesh yadav जी ने लगाया, यह इनका आरोप मैं गलत मानता हूं, क्योंकि अगर अपराधी है तो उसको जाति से नहीं जोड़ना चाहिए। वह किसी के साथ घटना कर सकता है। जब उसको घटना करने का उसकी इच्छा कहेगी तो वह अपने समाज के लोगों के साथ नहीं कर सकता है, उनकी भी हत्या कर सकता है, उनके घर में भी लूट डाका डाल सकता है। तो यहाँ जातिवाद की बात नहीं होनी चाहिए।
सपा के एक नेता हैं लोटन राम निषाद, वो अभी anuj pratap singh का encounter होता है उस पर भी सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ये भी फेक encounter है, इसको भी जो है सर में सटा के गोली मारी गई और लगातार जो है योगी सरकार पे, मुख्यमंत्री पे हमलावर हो रहे हैं, कह रहे हैं भ्रष्ट सरकार है, जाँच देख करके वही टारगेट करके लोगों को जो है encounter कर रही है, अपनी कमियाँ छिपा रही हैं, क्या कहेंगे उनके लिए?
देखिए भाई, लौटन राम निषाद तो बहुत बड़े ब्रांड नहीं है समाजवादी पार्टी के, हमारी तरह वो भी कार्यकर्ता ही होंगे। लेकिन ठीक है, अगर आप सपा का नेता उनको बता रहे हैं, अखिलेश जी तक तो बात समझ में आती है। इस तरह से तमाम उत्तर प्रदेश में छोटभैया नेता टहल रहे हैं, तो उनके बारे में मैं तो बहुत कुछ नहीं कहूँगा। लेकिन अब तक तो akhilesh yadav जी हमारे मुख्यमंत्री जी के ऊपर आरोप लगाते थे कि जाति पर केवल टारगेट करते हैं। अगर जाति का ही टारगेट होता, जो अनुज सिंह का encounter हुआ है वह अभी लूटकांड डकैती में शामिल था, पुलिस मुठभेड़ में उसका भी encounter किया गया, तो मैं कैसे हम मान लूँ मुख्यमंत्री जी जातिवादी करते हैं? अगर जातिवादी करते तो शायद अनुज का encounter नहीं होता। और यहाँ जाति की बात ही नहीं, मैंने पहले भी कहा कि अपराधी की कोई जाति नहीं होती है। ऐसा नहीं है कि अनुज सिंह ठाकुर समाज से थे, वो यादव समाज से थे, तो उनको बचाने का काम किया पुलिस ने। भाई अपराधी था, जिसका जो अपराध जो किया उसका अंजाम वो भुगता। रह गई बात समाजवादी पार्टी के नेताओं की, तो अब तक तो जातिवादी जातिवादी बात करते थे, लेकिन अनुज यादव भी, अनुज सिंह भी अपराधी था, उसका भी encounter हुआ पुलिस मुठभेड़ में। तब से सपा सुप्रीमो जी का मैंने कोई बयान नहीं देखा कि अब जो है जातिवादी नहीं है। अब उनको मुख्यमंत्री जी की सराहना करनी चाहिए योगी जी की। अब तक जो जाति पर आरोप लगाते थे, अब अपराधी के ऊपर जब मुठभेड़ के दौरान अपराधी के ऊपर गोली चली तो akhilesh yadav जी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह कहना चाहिए कि योगी जी सभी अपराध के प्रति योगी जी की नीति और नीयत एक है। अब क्यों नहीं कहते अखिलेश जी? अगर एक अपने स्वजाति समाज के नाते अगर अखिलेश जी आरोप लगा सकते हैं तो ठीक है, आपने लगाया, लेकिन अपराधी के रूप में योगी जी के जो ऊपर आरोप लगा रहे थे उसका भी उस काउंटर, उस अपराधी का भी encounter हुआ, तो akhilesh yadav जी को तो मीडिया के सामने आकर योगी जी को धन्यवाद प्रकट करना ही चाहिए। यह फर्ज बनता है कि योगी जी की अपराधियों के प्रति एक नीति और एक नीयत और समानता है, उसमें कोई भेदभाव नहीं है। क्यों नहीं बोलते akhilesh yadav जी?
तो क्या लगता है आपको, अगर mangesh yadav की जगह अगर कोई और रहा होता तो शायद जो है यादव न रहा होता तो शायद akhilesh yadav उस पर ट्वीट भी नहीं करते, कोई आरोप नहीं लगाते, उस encounter पर कोई सवाल या निशान खड़े नहीं करते।
भाई मुझे तो नहीं लगता। अब जैसा कल अनुज सिंह का encounter हुआ है उस पर अगर akhilesh yadav जी का कोई बयान नहीं आया है तो इससे माना जा सकता है कि अगर इस तरह से, अ, mangesh yadav की जगह अगर दूसरा कोई होता तो उस पर चर्चा नहीं करते अखिलेश जी। तो अब क्योंकि चर्चा अगर करना होता तो योगी जी कल धन्यवाद प्रकट कर दिए होते।
क्यों नहीं प्रकट किए? क्योंकि योगी जी ने समान रूप से अगर कोई अपराधी है, वो अपराध किया है तो उसका सजा वह भुगतेगा। यह योगी जी की जो सोच है, जो विचारधारा है, उस पर सरकार काम कर रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। थे पवन पाल जी हैं जिन्होंने बेबाकी से पूरी बात रखी। उन्होंने कहा कि जब anuj pratap singh का encounter हुआ तो कहीं ना कहीं अखिलेश को इस पे जो है योगी जी को बधाई देनी चाहिए थी और उनका कोई भी बयान न आना, कुछ भी न बोले जाना कहीं ना कहीं साफ तौर पर इशारा करता है कि इस encounter को लेकर के राजनीति चल रही है और कुछ भी नहीं है।